नमस्कार साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि करोड़पति क्लब इस मदद प्रणाली द्वारा हमें जो औरों द्वारा पेमेंट मिलेगी उसको कैसे रिसीव करना है और कैसे उनके आईडी को अप्रूव करना है। जी हाँ साथियों, जैसे कि आप इस सिस्टम में देख पा रहे हैं कि पी टू पी सिस्टम है, डायरेक्ट लोग ही आपको मदद भेजेंगे, डायरेक्ट लोग ही आपको पेमेंट भेजेंगे और फ़ोन करके बताएंगे। जैसे ही आपको कोई फ़ोन करके बताता है कि सर मैंने आपको पेमेंट भेजा है, आप मेरी आईडी अप्रूव कीजिए, तो सिंपल आपको करना क्या है, अपनी आईडी लॉगिन करनी है। लॉगिन करने के बाद, बाद इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा जो डैशबोर्ड का है। सेम स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है, नीचे आना है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सेंड हेल्प और रिसीव हेल्प। बस आपको अब पेमेंट लेना है, अप्रूव करना है, तो आपको रिसीव हेल्प पर क्लिक करना है। रिसीव हेल्प पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ फिल्टर दिए गए हैं। सबसे इजी फिल्टर है स्टेटस वाला ऑप्शन। सेलेक्ट स्टेटस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे दो प्रकार के स्टेटस है, पेंडिंग और अप्रूव्ड। अगर आपको इन फ्यूचर रिपोर्ट देखना है तो दोनों प्रकार के आप देख सकते हैं, लेकिन अभी आपको पेमेंट रिसीव करके अप्रूव करना है तो उसके लिए पेंडिंग वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके सर्च करना है। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको जिन जिन लोगों ने पेमेंट भेजा हुआ है, जिनकी आईडी को अभी आपको अप्रूव करना है, तो उनका डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हैं, कब पेमेंट भेजा है, किसने पेमेंट भेजा है, उनका आईडी नंबर, उनका नाम, उनका मोबाइल नंबर, अमाउंट कितना भेजा हुआ है, साथ में आपका भी यहाँ पे डिटेल शो होगा और कब पेमेंट भेजा है, स्क्रीनशॉट अगर अपलोड किया है तो स्क्रीनशॉट, ट्रांजैक्शन आईडी अगर अपलोड किया है, दिया है तो ट्रांजैक्शन आईडी, ये सारा डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाएगा। एक तो आप यहाँ से भी स्क्रीनशॉट और ट्रांजैक्शन आईडी कंफर्म कर सकते हैं आपके यूपीआई डिटेल से, या फिर वो आपको पर्सनली व्हाट्सएप पर भी भेजेंगे। जिस प्रकार भी हो, आप अगर आपका पेमेंट कंफर्म हो जाता है तो आपको सिंपल सा काम करना है। सामने एक्शन में जो दो बटन दिए गए, अप्रूव और रिजेक्ट, कृपया गलती से भी रिजेक्ट को क्लिक ना करें, अप्रूव को हमें क्लिक करना है। अगर आपको मान लीजिए पेमेंट अभी कंफर्म नहीं हुआ है तो इसको ऐसे ही होल्ड रखिए, उनको कांटेक्ट करेंगे, पेमेंट जब आएगा तभी अप्रूव करेंगे, लेकिन रिजेक्ट को गलती से भी क्लिक करना नहीं है। तो यहाँ पे करना क्या है, बस हमें अप्रूव को क्लिक करना है। तो जैसे ही अप्रूव को क्लिक करेंगे, दिस कमिटमेंट अपडेट सक्सेसफुली, यानी आपने उनकी आईडी अप्रूव कर दी है, अब उनकी आईडी एक्टिव करने में आपने मदद की है। अब यहाँ पे साथियों जो रिसीव हेल्प में हमने प्रोसेस किया, ये लेवल से जो हमें इनकम आने वाला है या फिर डे लेवल से जो हमें हेल्प आने वाली है वो यहाँ से हम रिसीव करते हैं। लेकिन आपको पता है कि यहाँ पे स्पॉन्सर इनकम भी अलग सा मिलता है। जितने भी लोगों को आप डायरेक्ट में इंट्रोड्यूस करते हैं उनसे आपको स्पॉन्सर इनकम मिलने वाला है जो सौ रुपये पर पर्सन होता है। तो स्पॉन्सर हेल्प आपको रिसीव करने के लिए, अप्रूव करने के लिए क्या करना है, तो सिंपल मेनू में आना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पॉन्सर हेल्प रिपोर्ट का ऑप्शन दिया गया है, इसको क्लिक करना है।
स्पॉन्सर हेल्प रिपोर्ट। ये किसके लिए? स्पॉन्सर इनकम को रिसीव करने के लिए। तो यहाँ पे आप आप देख सकते हैं स्पॉन्सर हेल्प रिपोर्ट में प्रोवाइड हेल्प रिपोर्ट दिया गया है और गेट हेल्प रिपोर्ट दिया गया है। अब प्रोवाइड यानी आप जिनको भेजेंगे उनका रिपोर्ट आएगा और गेट यानी आपको जिनकी तरफ से पेमेंट आया है उनका रिपोर्ट आएगा। तो बस हमें यहाँ पे गेट हेल्प रिपोर्ट में जाना है। सेम यहाँ पे भी सर्च का क्राइटेरिया रहेगा, उसमें भी हम पेंडिंग वाले ऑप्शन को क्लिक करके सर्च करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमें इस आईडी में एक व्यक्ति से सौ रुपये का भी स्पॉन्सर हेल्प आ चुका है। सेम प्रोसेस यहाँ पे भी करना है। सामने ये सारा पेमेंट डिटेल कंफर्म होने के बाद अप्रूव के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप अप्रूव के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये प्रोसेस सक्सेसफुल हो जाता है। फिर हम डैशबोर्ड पर आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिसीव स्पॉन्सर हेल्प हमें सौ रुपये मिल चुका है और रिसीव हेल्प यानी लेवल इनकम का भी डेढ़ सौ रुपये मिल चुका है। और सामने वाले व्यक्ति ने जिन्होंने भी ये पेमेंट भेजा है उनकी भी आईडी एक्टिव हो चुकी है। तो इस तरह से बहुत ही आसान प्रोसेस है साथियों, बस ये स्टेप्स हमें फॉलो करते रहना है। और अगर आप भी इस सिस्टम के बारे में अपडेटेड वीडियोस लेते रहना चाहते हैं, खुद को अपडेट करना चाहते हैं, तो साथियों इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए, ताकि ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस आपको मिलते रहें। तो चलिए साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए wish all the best, thank you, जय हिंद, बाय बाय।